नमस्कार, आप सभी, मेरा नाम है ASHOK VEER YADAV एडवोकेट और मैं आप सभी के लिए लीगल एडवाइजर वीडियोस अपलोड करता हूँ, जो कि आप सब लोग लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, शेयर करते हैं और सब्सक्राइब भी करते हैं। अब तक नहीं किया तुरंत करिएगा और दूसरे लोगों तक भी जानकारी को जरूर शेयर करिएगा। देखिए, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो डाइवोर्स लेना चाहते हैं, डाइवोर्स का केस उन्होंने उन्होंने फाइल करवा दिया है, लेकिन अब जो है उसमें काफ़ी समय लग रहा है। तो उनका ये सवाल है कि सर डाइवोर्स का केस फाइल करने के बाद तलाक कितने दिनों में मिल जाएगा? तो आज मैं आपको इसी के लिए वीडियो मैंने बनाया है और इसी बात पर मैं आपको बताऊंगा कि कितने दिनों में आपको तलाक मिल जाएगा, मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, कंफर्मेशन कितनी है, कितने परसेंट चांसेस हैं, तो वो आपको मैं सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। अगर आप नए हैं तुरंत सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों तक भी जानकारी को जरूर शेयर करें। देखिए, डाइवोर्स का केस फाइल करना, आप किसी भी प्रकार से डाइवोर्स का केस फाइल कर सकते हैं, आपको अधिकार है, चाहे वो पति हो या पत्नी हो, दोनों में से कोई भी पीड़ित हो, परेशान हो, अगर उसे लगता है कि मेरी पत्नी खराब है तो उसे डालना चाहिए, और अगर उसे लगता है कि मेरी मेरा पति सही नहीं है तो मुझे तलाक लेना है तो आप के डाल सकते हैं। तो दोनों में से पति या पत्नी दोनों के लिए अधिकार है, ये न्यूट्रल लॉ है, दोनों के लिए बराबर है। अगर आपके पास ऐसा कोई सबूत, एविडेंस, या फिर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, पीड़ित हैं, आप समझते हैं कि सर मुझे मेरे साथ रहना संभव नहीं है बिल्कुल भी, तो आप पहले तो कोशिश करें कि आप म्यूचुअली चले जाएं, म्यूचुअली मतलब डाइवोर्स ले लें एक दूसरे के रजामंदी के साथ में। अगर नहीं होता है तो फिर आपके पास एक रास्ता और है कि आप म्यूचुअली न जाकर फिर आप कंटेस्टेड का, का केस फाइल कर सकते हैं, कंटेस्टेड आप डाइवोर्स ले सकते हैं, तो उसके लिए भी आप पिटीशन फाइल करने का आपको अधिकार है। अब इसमें दोनों के लिए मैं बताया, पति भी डाल सकता है और पत्नी भी डाल सकती है। अब बात करते हैं कि केस आपने फाइल कर दिया तो तलाक कितने दिनों में मिल जाता है। देखिए, तलाक कितने दिनों में मिल जाएगा ये तो प्रश्न ही आपका गलत है। आप ये कहिए कि सर डिसाइड कितने दिनों में हो जाएगा, क्योंकि डिसाइड होना और तलाक मिलना दोनों में ज़मीन और आसमान का अंतर है। कि आप अगर ये कहेंगे सर तलाक कितना मिल जाएगा, कितने दिनों में मिल जाएगा, तो डाइवोर्स का केस फाइल करना और तलाक मिलना दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर है। ऐसा नहीं है कि आपने केस फाइल कर दिया तो तलाक मिलना ही मिलना है, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। आप केस फाइल करेंगे, केस फाइल कर, करके उसको फाइट करेंगे, लड़ेंगे, अपने सबूत एविडेंस देंगे, फिर दूसरी तरफ से पार्टी आपका अपना सबूत और एविडेंस देगी, दोनों के गवाह होंगे, बयान होंगे, बहस होगी, फिर उसके बाद फाइनल जजमेंट आएगा उसमें। एक तो इसमें, अब इसमें अगर लगता है कि क्रूरता या क्रूअल्टी या एडल्ट्री या जो भी आपने ग्राउंड बनाया है उस ग्राउंड को आप प्रूफ कर पा रहे हैं, तभी आपको कोर्ट जो है वो आपको डाइवोर्स देगी, और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो फिर आपको डाइवोर्स जो कोर्ट जो है वो आपको डाइवोर्स ग्रांट नहीं करेगी। तो आपका जो प्रश्न है कि सर केस फाइल करने के बाद कितने दिनों में हमें डाइवोर्स मिल जाएगा, तो ये आपका सवाल ही गलत है, क्योंकि डाइवोर्स मिलना और ना मिलना ये माननीय न्यायालय के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपकी बातों से संतुष्ट है या फिर नहीं। अगर आपकी बात संतुष्ट है या फिर आपके द्वारा एविडेंस दिए हुए इन चीज़ों से संतुष्ट है तो डेफिनेटली आपको डाइवोर्स मिलेगा, और अगर नहीं मिलता है तो फिर आपके पास और भी रास्ते हैं कि आप जिस तरीके से आप डाइवोर्स ले सकते हैं।
अब बात करते हैं कि डाइवोर्स पिटीशन में क्या क्या ऐसे ज़रूरी है जिससे कि हमें डाइवोर्स मिल जाए। देखिए, डाइवोर्स के लिए क्रूरता, एडल्ट्री या फिर डिसर्शन, ये तीन ग्राउंड सबसे ज़्यादा होते हैं जो कि सबसे पहले आपके लिए देखना चाहिए कि उन सभी ग्राउंड्स के आधार पर मैं, मेरे पास कोई सा ग्राउंड फिट होता है या फिर नहीं होता है। कोई सा भी, अगर एक ग्राउंड भी अगर आपके पास में है ऐसा और लग रहा है कि हाँ ये फिट होता है इसमें, तो मैं कहता हूँ आपके डाइवोर्स मिल जाएगा। और अगर नहीं होता है तो फिर आप, मैं कहता हूँ आप ये डाइवोर्स का केस फाइल करके गलती भी ना करें, क्योंकि डाइवोर्स का केस फाइल करना और आ, उन सब चीज़ों के बाद लड़ना, लड़ने के बाद डाइवोर्स लेना, ये दोनों में बहुत जटिल प्रक्रिया होती है। इस प्रक्रिया से अगर आप गुजरेंगे तो भविष्य में आपके लिए आ, किसी प्रकार का अगर राहत नहीं मिली तो दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि चीज़ें आपको बस ज़रूरी है कि आपको वो सब ग्राउंड आपके पास होना चाहिए, क्योंकि आपके ऊपर कहीं ना कहीं जो बर्डन है वो ये है कि आपको प्रूफ करनी है जिस आधार पर आपने क्रूरता या फिर एडल्ट्री या फिर डिसर्शन का ग्राउंड बनाया है। ये जो प्रूफ करने का जो जो जिम्मेदारी है वो उसी व्यक्ति के पास है जो पिटिशनर है, यानी कि जो केस फाइल कर रहा है उसी के पास है कि वो वही व्यक्ति जाके इन सब चीज़ों को प्रूफ करे और तभी उनको डाइवोर्स ग्रांट होगा। इतना सब कुछ आपको करना है। तो देखिए, आपका जो सवाल था कि सर केस फाइल किया है, डाइवोर्स कितने दिनों मिलेगा, आपको लंबा समय लग रहा है। मान लीजिए मैं कहता हूँ केस आपका आपने, क्योंकि कभी कभी कोर्ट भी ये चाहती है कि आपका डाइवोर्स का जो केस है वो लंबा चला ताकि उस समय तक दौरान जो है कुछ आपके लिए, तो ये जो ग्राउंड है वो जो प्रूफ करना है वो आप ही काम है। मतलब जो भी पिटिशनर होगा जो उस केस को फाइल करेगा, चाहे वो लड़का हो लड़की हो, पति हो पत्नी हो, कोई भी हो, जो भी वो व्यक्ति वो केस फाइल कर रहा है, ये उसी की जिम्मेदारी है कि उन चीज़ों को प्रूफ करे। और अगर जब प्रूफ करेगा तभी आपको डाइवोर्स ग्राउंड मिल, मिल पाएगा। अब इसमें कहते हैं कहते हैं सर इसमें तारीखें सर लंबी दी जाती हैं, तो कभी भी ऐसा होता है कि कोर्ट भी ये चाहता है कि इन दोनों में बन जाए बात, तो यहाँ पर जो केस का जो टाइम है वो लंबा खिंच जाता है। अगर आपको शॉर्ट टाइम में उसको डिसाइड करवाना है, यानी कि उसको जल्दी से जल्दी खत्म करवाना है, जल्दी से जल्दी उसको जो भी आपके पास में एविडेंस उसको जल्दी जल्दी ट्रायल उसका कंक्लूड करवाना है, तो आपके पास एक रास्ता है कि आप ऑनेबल हाई कोर्ट जा सकते हैं और जाने के बाद वहाँ पर जाके अपनी बात करते हैं, सर मेरा जो केस है काफ़ी सालों से पेंडिंग पड़ा हुआ है और बहुत स्लो चल रहा है, इसमें प्रोसीडिंग नहीं हो पा रही है, तो इसके लिए आप जो है जल्द से जल्द जाकर जो है इसमें कोर्ट जो है डायरेक्शन कर देगा कि इसको जो समय है वो निर्धारित कर सकता है, हो सकता है छः महीने, साल या फिर एक्सपर्टाइज ऑर्डर कर सकते हैं कि भाई आप जो है इसको इतने समय सीमा में इसको डिसाइड करें। तो डिसाइड करने को ऑनेबल हाई कोर्ट के द्वारा ऑर्डर आ सकते हैं आपके आपके पक्ष में, और आपको उसमें जो कोर्ट जो केस किया आपने पिटिशन वो जल्द से जल्द आपका निर्धारित मतलब निस्तारण जो हुआ उसका हो जाएगा। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि मुझे किस तरीके से करना है, नॉर्मल प्रोसीडिंग चलानी है या फिर थोड़ा स्पीडी ट्रायल चलाना है। तो स्पीडी ट्रायल के लिए आपके लिए हाई कोर्ट जाना पड़ेगा, मूव करना पड़ेगा। तो इसमें कोई समय सीमा निर्धारित नहीं है कि सर जल्दी से जल्दी हो जाए, छः महीने, साल, दो साल, तीन साल भी लग सकते हैं अगर आपने ट्रायल कंक्लूड करने के लिए कोई समय सीमा निर्धारित नहीं करवाई है ऑनरेबल हाई कोर्ट के द्वारा, यानी कि एक्सपर्टाइज नहीं किया तो। बहरहाल I hope so कि मेरे आपने जो सवाल पूछा है उससे आप संतुष्ट होंगे, सेटिस्फाइड होंगे। तो अगर आप नए हैं तुरंत सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों तक भी जानकारी जरूर शेयर करें। और अगर आप कुछ भी हमसे हमारी लीगल एडवाइस लेना चाहते हैं तो आप हमारे दिए हुए नंबर पर हमें संपर्क कर सकते हैं। आज का वीडियो देखने के लिए आपसे बहुत धन्यवाद।